पटना स्थित सदाकत आश्रम यानी कि कांग्रेस का जो प्रदेश कार्यालय है, वहां पर इन दिनों हलचल काफी बढ़ गई है। कारण है कि एक देश का युवा नेता, एक वोकल नेता कांग्रेस ज्वाइन किया है और अब जो बूढ़े नेता थे कांग्रेस में, जिनके चलते सदाकत आश्रम सुनसान पड़ा रहता था, वे अब शायद पार्टी से धीरे धीरे साइड होंगे और युवा कार्यकर्ता, युवा नेता जो कांग्रेस के हैं बिहार में, वो सदाकत आश्रम पहुंचने लगे हैं। जो युवा नेता ज्वाइन किया है उसका नाम कन्हैया कुमार है, जे एन यू के पूर्व छात्र रहे हैं, चुनाव भी लड़े थे जे एन यू में, चुनाव जीते भी, बेगूसराय के रहने वाले हैं और भूमिहार जाति से आते हैं। अब भूमिहार मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आगे के विश्लेषण में भूमिहार का काफी ज्यादा यूज होने जा रहा है, इस्तेमाल हम करेंगे। अब समझिए, पार्टी ज्वाइन करते हैं और इधर बिहार में जो महागठबंधन है जिसमें कांग्रेस है, राजद है, उनके बीच दरार पड़ जाती है और दरार कल बिल्कुल साफ हो गई। बिहार में जिन दो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहा है, तारापुर जो कि मुंगेर में है और कुशेश्वर स्थान जो कि दरभंगा में है, इन दोनों सीटों पर राजद अब अड़ गई कि वो अपने प्रत्याशी को उतारेगी और कांग्रेस को तवज्जो जगह नहीं देने जा रही है। इसके पीछे जब अगर अगर हम इस पर सोचते हैं, इस पर जो कारण समझ में आता है स्पष्ट तौर से, वो यही है कि एक सेल्फ मेड नेता कन्हैया कुमार भूमिहार हैं और कोई बैकग्राउंड नहीं है, एक बहुत औसत परिवार से आते हैं बेगूसराय के, और बिहार में एक बड़ा चेहरा है, देश में एक बड़ा चेहरा है, बिहार ही कहना सही नहीं होगा। ऐसे में क्या तेजस्वी यादव को इनसिक्योरिटी हो गई है कन्हैया कुमार से? साथ ही साथ इस विश्लेषण में हम ये पक्ष भी रखेंगे कि चुनाव के ठीक पहले पप्पू यादव को बरी कर देना और बरी होकर वो जैसे ही बाहर आते हैं, अभी की बात करें तो वो वैशाली में है, उस बच्ची के यहाँ जिसका रेप किया गया, जिसकी हत्या कर दी गई, और शाम में उनका आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है पटना में पप्पू यादव का। पप्पू यादव की जो पार्टी है, जो खबर आ रही है कि विलय कर सकती है कांग्रेस में, या फिर बाहर से सपोर्ट कर सकती है, या फिर सीधे तौर से मदद कर सकती है, गठबंधन में आ सकती है कांग्रेस की। तो मतलब त्रिकोणीय मुकाबला अब होने जा रहा है, J D U versus R J D versus Congress plus जाप। तो इस पर हम चर्चा करेंगे कि आखिरकार तेजस्वी यादव क्या डर गए हैं, क्योंकि तेजस्वी यादव का अगर अपना कहा जाए बिहार की राजनीति में तो पूरा बिहार जानता है कि अगर लालू प्रसाद यादव का नाम उनके पीछे से हटा दिया जाए तो उनकी कुल जमा पूंजी एक विधानसभा सीट भी जीतने पर सवाल खड़ा कर देगी। इस पर हम चर्चा करेंगे मेरा, पर लेकिन पहले अपना परिचय दे देता हूं। मेरा नाम Udipt Aryan है और the India top में आप सभी का स्वागत है। ये राजनीतिक विश्लेषण है और विश्लेषण इसी बात पर है आदेश जी कि तेजस्वी यादव क्या इतने इनसिक्योर हो गए हैं कि एक सेल्फ मेड नेता, उनके उम्र का, इसका कोई राजनीतिक पृष्ठभूमि नहीं रहा है, अपने बदौलत वो लड़का उठता है, जे एन यू में स्लोगन होता है कुछ, उसके बाद नेशनल मीडिया उसे पकड़ लेता है, नेशनल मीडिया के दिनचर्या में चला आता है। बिहार में कहीं तेजस्वी इस डर से तो उन तो कांग्रेस से अलग नहीं हो रहे हैं।
देखिए, कांग्रेस में जो अलग होने का एक बहुत दो कारण है। सबसे एक कारण तो पुराना है, बिहार विधानसभा से जुड़ा हुआ है कि कांग्रेस वालों ने उस समय प्रेशर डाल के सत्तर सीट लिया उन्होंने, विधानसभा हुआ, और इसी सत्तर सीट देने के चक्कर में आ, मुकेश सहनी को बाहर होना पड़ा।
दो हज़ार बीस का जो विधानसभा जी,
वो पीसी याद होगा, मौर्या होटल में हुआ था, जिसमें वो मुकेश सहनी खड़ा होते हैं और कहते हैं कि मेरे पीठ में छुरा घोंपा गया है rjd के द्वारा। तो और परफॉर्मेंस जो कांग्रेस का था वो सबसे ख़राब रहा, मात्र उन्नीस सीट जीत पाए सत्तर सीट लेने के बाद। तो एक उस समय Tejaswi और लालू बहुत नाराज़ भी हुए थे कांग्रेस पर। तो एक तो उनका परफॉर्मेंस देखते हुए rjd को ये लग रहा होगा कि कांग्रेस के पास तो कार्यकर्ता भी नहीं है सभी जगह, कैसे जीत पाएंगे, वो rjd के भरोसे ही रहते हैं। तो इसलिए rjd ने कहा कि भाई उपचुनाव है, इसमें हमको लीड करने दीजिए। लेकिन कांग्रेस का भी है कि चूंकि वहाँ पर वो उनको सीट मिला हुआ था, इसलिए वो पीछे हटने को तैयार नहीं थे। दूसरा कारण इसमें हो गया Kanhaiya का। Kanhaiya जो हैं, देखिए ये बिहार में चाहे चिराग हों चाहे Tejaswi हों, ये वंशानुगत राजनीति के परिणाम हैं, ये तो अपने से कोई आया नहीं है। लेकिन Kanhaiya जो भी हो, जैसा उनका भाषण रहा हो, जो जैसा उनका पिछला इतिहास रहा हो, जंगल के फूल तो हैं वो। वो साधारण जगह से जे एन यू गए, जे एन यू में उन अध्यक्ष बने, उसके बाद जो भी विवाद हुआ और उसके बाद जो भी उनका स्टैंड रहा, देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा उनको सपोर्ट किया, पसंद किया। और हिस्सा हिस्सा ही नहीं, राजनीतिक दल बीजेपी को छोड़ दे तो बाकी जितने दल थे वो सब पर्दे के पीछे से या सामने होकर उनको सपोर्ट ही किए। लेकिन वो सबसे बड़ा दिक्कत शुरू हो जाता है, Kanhaiya जो हैं युवा हैं, बोलने में काफ़ी मुखर हैं, अपने बोलने के कारण ही अपना जगह बनाए। ऐसे में डर है, दोनों जो हैं गरीब की राजनीति करने वाले, Tejaswi और Kanhaiya दोनों, ऐसे में डर है कि देखिए जो वंशानुगत जो राजनीति करते हैं ना, उनको अपना आधार छीनने का बड़ा डर रहता है। क्योंकि देखिए अगर rjd देखें या कोई भी हम पार्टी देखें, अभी ज़्यादातर पार्टी क्षेत्रीय पार्टी जो है वो देश में जात पात के ही नाम पर बना हुआ है। यहाँ rjd हो चाहे और भी दूसरी पार्टी हो, लोजपा हो, यूपी में समाजवादी पार्टी हो, बीएसपी हो, ये सभी जो हैं वो जात पर ही बने हुए हैं। और गरीबी का, जाति का, मुस्लिम से, दलित से एक समीकरण बना के ये बने हुए हैं। और इसमें क्या है कि Kanhaiya के आने से सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होगा कि ये भी एंटी बीजेपी। और आपने देखा होगा कि जब पिछले साल जब ये यात्रा निकाल रहे थे बिहार में, जो पचास दिनों बाद गांधी मैदान पहुंचा, उसमें बहुत बड़ा भीड़ था और सबसे ज़्यादा बात उसमें अल्पसंख्यक थे जो सी डबल ए में है। तो ये rjd के आधार वोट पर ये आ, हमला कर सकते हैं। और यही कारण रहा कि बेगूसराय में जब इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस का था तो सी पी आई और rjd उस समय भी गठबंधन में थे, बावजूद इसके बेगूसराय में rjd के उम्मीदवार तनवीर जी को खड़ा करना पड़ा। क्यों? क्योंकि rjd नहीं चाहती है कि कन्हैया बिहार में हिट कर पाएँ। अगर वो हिट करेंगे तो सबसे ज़्यादा नुकसान करेंगे तो वो Tejaswi का ही करेंगे। लेकिन देखिए कांग्रेस में भी है, कांग्रेस भी चाहेगी कि वो बिहार में ही रहें। क्यों? क्योंकि कांग्रेस भी वंशानुगत राजनीति का ही परिणाम है। उनको भी डर लगता है कि कोई अगर ज़मीन से जुड़ा हुआ नेता अगर आगे बढ़ेगा तो फिर वो जो ऊपर के जो हैं, जो राहुल गांधी हैं, प्रियंका गांधी हैं, उनके लिए चैलेंज बन सकता है। तो वो तो आगे कन्हैया को बिहार में ही रखा जाएगा। और हो सकता है कि कन्हैया मुंगेर में और कुशेश्वर स्थान में जाके प्रचार करें। अगर कांग्रेस हारती है तो ये कहने दिखाने की दिखाने का शो किया जाएगा कि कन्हैया नाम का कोई भी मैजिक बिहार में नहीं है।
अच्छा, यही प्रयास किया जाएगा। अब कन्हैया की हम बात करें तो कन्हैया कितने बड़े फैक्टर बिहार की राजनीति में आपको बनते हुए दिख रहे हैं आने वाले पाँच दस सालों में? चूंकि राजनीति कोई कॉम्पिटिटिव परीक्षा तो है नहीं कि बैठे पास किए निकल गया रिजल्ट ज्वाइनिंग हो जाएगा। ये तो है कि लंबा संघर्ष इसमें चलता है, चाहे वो लालू जी हों, नीतीश कुमार हों, सभी ने स्ट्रगल किया। आने वाले पाँच दस सालों में, पंद्रह साल, दो दशक के अंदर आप कन्हैया को बिहार में कहाँ देखते हैं? साथ ही साथ चूंकि अब वो कांग्रेस से जुड़ गए हैं, कांग्रेस में अब रहेंगे भी अभी लंबे समय तक, जैसा उन्होंने खुद बताया, तो कांग्रेस का भविष्य क्या देख रहे हैं? उन्नीस सौ नब्बे के बाद से बिहार में कांग्रेस पूरी तरीके से गायब हो गई, नदारद हो गई। दो हज़ार बीस का विधानसभा चुनाव में आप ही आंकड़े रख रहे हैं कि सत्तर में उन्नीस सीट, मतलब बीस पच्चीस परसेंटेज उनका जो है वो निकल पा रहा है, वो भी तब जब राजद उनको सपोर्ट कर रहा था। कांग्रेस का भविष्य बिहार में क्या है कन्हैया के आने के बाद, और कन्हैया का भविष्य क्या है बिहार में राजनीति के आने के बाद?
देखिए, कन्हैया का जो भी भविष्य है वो तेजस्वी यादव के नीचे करने पे ही उनका भविष्य है। वो नुकसान करेंगे तो तेजस्वी यादव के ही करेंगे। सीमांचल इलाका में उनका काफ़ी प्रभाव है। वो पिछले साल जब रैली किए तो वहाँ पर लाखों लाख की संख्या में लोग आए थे, लोकसभा चुनाव के समय में भी आए थे। और देखिए, कोई भी एंटी बीजेपी वाले जितने लोग हैं जो बीजेपी एनडीए के शासन को नहीं पसंद करते हैं, वही कन्हैया को पसंद करते हैं, वही rjd को पसंद करते हैं, वही कांग्रेस को ही पसंद करते हैं। तो कांग्रेस जो है वो एक बिहार में अपना खोया हुआ जो ज़मीन है उसे कन्हैया के माध्यम से पूरा करना चाहती है। लेकिन जैसा लीडरशिप अभी कांग्रेस का है, जितना गैर जिम्मेदार लीडरशिप दिल्ली में है और बिहार में जैसे उनके नेता हैं, उससे लगता है कि कन्हैया भी ज़्यादा दिन कांग्रेस के मेहमान होंगे या नहीं होंगे, ये भी कहना मुश्किल है। और दूसरा बात बताएं कि देखिए, कन्हैया का अगर कद बढ़ता है बिहार में कांग्रेस में रहते हुए तो भी कांग्रेस के लिए खतरा है वो, क्योंकि वो राहुल गांधी के लिए खतरा हो जाएंगे। आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश में और जब राजस्थान में चुनाव था, दोनों जगह चुनाव से पहले सांसद छुड़वा के और इन लोग को चुनाव लड़वाया गया, किसको? एम पी में ज्योतिरादित्य सिंधिया को और राजस्थान में सचिन पायलट को, दोनों जगह जीत गए वो, और दोनों जगह उन दोनों आदमी को नहीं बनाया गया सी एम। क्यों? क्योंकि अगर वो बनते तो राहुल गांधी के लिए वो चैलेंज हो जाते, वो पब्लिसिटी हो, जिस तरह राजेश पायलट और माधवराव सिंधिया हुए थे, तो उस तरह ये हो सकता है।
बिल्कुल।
अगर बिहार में ही अगर हिट करते हैं Kanhaiya तो उससे Tejaswi को भी प्रॉब्लम है और राहुल गांधी को भी प्रॉब्लम है।
चिराग पासवान इसमें कहीं आपको दिखते हैं? चिराग पासवान को कहीं दिक्कत हो सकता है Kanhaiya से?
देखिए, चिराग पासवान डायरेक्टली तो ही ज़्यादा हिट तो करेंगे Tejaswi को, क्योंकि Tejaswi जो हैं वो अपने पिता की विरासत को आगे लेके चल रहे हैं और उनके पिता का जो विरासत है वो जाति पॉलिटिक्स पर बस टिका हुआ है, समीकरण पर टिका हुआ है, डेवलपमेंट डेवलपमेंट कुछ नहीं है। और जो चिराग भी हैं उनका भी है जाति पे ही है, लेकिन जो उनका वोटर ग्रुप है वो मान चुके हैं कि हमारा इतना लिमिटेड वोटर ग्रुप है वही मेरा मजबूती से बना रहे, और उसके लिए जो है Kanhaiya हो सकता है थोड़ा बहुत अगर प्रभाव चले तो थोड़ा बहुत डैमेज करेंगे, ज़्यादा नहीं, लेकिन सबसे ज़्यादा डैमेज Tejaswi ही करेंगे। आप देखिए ना, पप्पू यादव इलेक्शन जब कोरोना हुआ था सभी जगह घूम रहे थे, जब वो गिरफ्तार हुए तो इवन बीजेपी ने आवाज़ उठाया उनकी गिरफ्तारी के विरोध में, लेकिन rjd लगातार उसमें हमलावर हो गई, क्योंकि इन्हें डर था कि एक ही जाति के हैं, लगातार ये काम कर रहे हैं, अगर इनको हमने समर्थन दे दिया तो हो सकता है कि ये बिहार में इनका कद जो है बढ़ जाए, बढ़ेगा तो फिर क्या होगा, जाति के आधार पर वो खींचा जाएगा इनका। तो ये जाति वाले लोगों को यही डर होता है कि जाति प्रेम तब तक है, अगर आपसे बड़ा कोई करने वाला आ गया तो जाति उधर भी जा सकता है, तो यही डर है। और Kanhaiya जो हैं वो राजनीति भले ही जाति के भूमिहार हैं, वो भी इनका एक प्लस पॉइंट है। अगर वो अपनी पिछली गलतियों से माफ़ी मांग लेते हैं, उसमें सुधार करते हैं या अपने राजनीति का चलन बदल लेते हैं, तो हो सकता है एक समय में फॉरवर्ड लॉबी जो है उनके तरफ मेहरबान हो जाए।
अगला सवाल भी यही था।
और फिर से है कि जो भी जो गरीब हैं, फिर से जो बीजेपी के शासन को नहीं देखना चाहते हैं, उन लोगों का समर्थन तो उनके साथ है ही।
अब हम बात कर लेते हैं पप्पू यादव के ऊपर। पाँच महीनों से सजा काट रहे थे, तबीयत खराब था, डी एम सी एच में भर्ती थे और इसी बीच जब आठ तारीख तक अंतिम नामांकन की तिथि है और तीस तारीख को मतदान होना है, दो नवंबर को परिणाम आ जाएगा जो दो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहा है। ठीक नामांकन के अंतिम दिन के तीन चार दिन पहले उन्हें रिलीज कर दिया जाता है, उन्हें बरी कर दिया जाता है बजाबते। आपको नहीं लग रहा है कि कहीं एक तरीके से ये प्रायोजित भी हो सकता है? ये आखिरकार किसका इसमें फायदा आपको दिख रहा है? पप्पू यादव का छूटना और उन दोनों सीटों पर चैलेंज करना, वो भी कांग्रेस के पक्ष में, किसको डैमेज करेगा, जदयू को या फिर राजद को?
देखिए, पप्पू यादव कोई बहुत बड़ा फैक्टर नहीं है, लेकिन एक मैसेज देना होता है। देखिए, पप्पू यादव जैसा काम किए, बहुत लोगों ने उनका समर्थन किया था, सभी लोग जो हैं पप्पू यादव को कोरोना काल में काफ़ी समर्थन किए थे और काफ़ी लोगों को दुख भी लगा था उनकी गिरफ्तारी होने से।
रिलीज किया गया है तो देखिए, छोड़ना तो उनको रिलीज करवाना तो सत्ता पक्ष का ही मर्जी से हो सकता है, विपक्ष का तो कुछ चलेगा नहीं इसमें। और कांग्रेस में जाकर वो कांग्रेस के प्रति उनका जो है सॉफ्ट कॉर्नर बना हुआ है, लगातार कांग्रेस को लेकर पॉजिटिव बयान, अभी पॉजिटिव बयान दे रहे हैं निकलने के बाद।
बचे भी कांग्रेस में।
दरभंगा में उन्होंने पीसी किया, कांग्रेस के लिए काफ़ी पॉजिटिव बयान दिया अपना वो। और कांग्रेस अलग लड़ रही है, कांग्रेस अलग लड़ रही है जदयू जनता rjd से, तो हो सकता है कि सत्ता पक्ष ये सोच के उनको बाहर किया हो कि ये कांग्रेस के साथ मिलेंगे और नुकसान किसका करेंगे, rjd rjd का ही करेंगे, और करेंगे भी तो करेंगे। राजनीतिक संभावनाओं का होता है, अगर इनका फैक्टर चल गया इन दो जगह जगहों पर तो हो सकता है कि उनके फेवर में कांग्रेस को लोग वोट करें और वो rjd का वोट काटे और जदयू निकल जाए।
एक खबर और भी आ रही थी कि कांग्रेस में विलय हो सकता है, जाप तारापुर से चुनाव खुद लड़ सकते हैं पप्पू यादव, इन बातों में कितना दम है?
देखिए, अगर पप्पू यादव को अगर कांग्रेस में कांग्रेस में बिहार में विलय नहीं करने वाले हैं, अगर कांग्रेस में विलय करना होता तो बहुत पहले कर चुके होते हैं। उनकी पत्नी भी कांग्रेस में है, अपना पार्टी वो चला रहे हैं वो, और लेकिन हो सकता है कि आगे की स्ट्रेटजी को ध्यान में रखते हुए कहीं कर भी ले, क्योंकि उनकी पार्टी को विधानसभा में लोकसभा में कोई भी सफलता नहीं मिली। लोकसभा में खुद हार गए वो, विधानसभा में एक भी उनका से कोई नहीं जीत पाया। तो उनको लगता हो कि अगर हम कांग्रेस से गठबंधन कर लेंगे और congress rjd ये लोग साथ में रहेगा, तो ये हो सकता है कि उनके समर्थित उम्मीदवार जो हैं कांग्रेस के झंडे से महागठबंधन के के साथ जो है वो कुछ सीट जीत जाएँ। ये स्ट्रेटजी हो सकता है, क्योंकि अगर देखें तो हम दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस लोकसभा विधानसभा चुनाव में अलग पार्टी बना के वो इलेक्शन लड़के देख चुके हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ उनको। पब्लिसिटी है लेकिन पब्लिसिटी वो वोट में कन्वर्ट नहीं हो रहा है। तो हो सकता है कि ये कांग्रेस में जा भी सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल कोई चुनाव नहीं है तो इसलिए ज़्यादा इस पर नहीं किया जाए। कल निकले हुए हैं और आज आके आज पीसी करने वाले हैं, बताएंगे ही क्या उनका रणनीति आएगा।
बिल्कुल। तो जो नेता बिहार में, बिहार की राजधानी पटना में जब वाटर लॉगिंग हुआ दो हज़ार उन्नीस में और सबसे ज़्यादा काम किया, और खासकर दो विधानसभा क्षेत्रों में, बांकीपुर और कुमरार। बांकीपुर से जाप के प्रत्याशी चंदापुरी थे, मुझे याद है उनके नामांकन में मैं कवर करने गया था, तो चंदापुरी को पाँच सौ अड़तीस वोट आता है। यही बांकीपुर जब डूबा था तो नितिन नबीन जो यहाँ के सिटिंग एम एल ए हैं वो दार्जिलिंग चले गए थे। उस समय पप्पू यादव लगातार काम कर रहे थे तो उनके प्रत्याशी को पाँच सौ अड़तीस आए। खुद मधेपुरा से लड़े तो वहां पर पप्पू यादव तीसरे नंबर पे आ गए, जो कि उनका डोमेस्टिक क्षेत्र है, उनका गृह क्षेत्र है। इसके बावजूद तो ऐसे में कांग्रेस में विलय करे या ना करे, फिलहाल पप्पू यादव बहुत वोट के टर्म्स में ऐसे नेता के तौर पे एक बड़े फैक्टर बन सकते हैं, लेकिन जब वोट कन्वर्जन की बात आती है तो वहां पर शायद इस विधानसभा चुनाव में भी कितने बड़े फैक्टर बनते हैं ये आने वाला समय बताएगा। साथ ही साथ बिहार में ये बात अब साफ हो चुका है कि त्रिकोणीय मुकाबला है, R J D versus J D U versus Congress plus जाप। आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमारे इन तीन युवा नेताओं के ऊपर, जिसमें प्रमुख जिन पर सबसे ज्यादा अटैक है Tejaswi यादव, Kanhaiya और साथ ही साथ चिराग पासवान? हमें आप जरूर बताइएगा। The India top को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।